bhagalpur के सेंडिस कंपाउंड मैदान में रविवार को यादव महासभा का आयोजन किया गया, जिसमें दूरदराज से हजारों की संख्या में यादव समाज के लोग शिरकत करने पहुंचे। कार्यक्रम की शुरुआत ओबीसी अध्यक्ष जगदीश यादव के द्वारा दीप प्रज्वलित कर की गई। वहीं सभा में आए अतिथिगणों को पुष्प गुच्छ भेंट कर सम्मानित भी किया गया। इस दौरान भोजपुरी सिंगर टुनटुन यादव के द्वारा कई मनोरंजक गीत की प्रस्तुति दी गई। इसके अलावा खुले मंच से यादव महासभा के पदाधिकारियों ने अहिर रेजिमेंट की मांग की और वर्तमान सरकार से अपने समाज को बराबर की हिस्सेदारी देने की अपील की। मौके पर काफी संख्या में यादव समाज के लोग मौजूद थे।
अखिल भारतवर्षीय यादव महासभा का सम्मेलन महासम्मेलन हो रहा है, जिसमें हमारे पूरे देश के कोने कोने से कई राज्यों से लोग आए हैं। हमारे चीफ गेस्ट जो दिल्ली के बैकवर्ड कमीशन के अध्यक्ष हैं वो अब पधारे हुए हैं। राजस्थान से संदीप तिजारा जी पधारे हुए हैं। और हम लोग को आज लग रहा है कि bhagalpur में हम लोगों ने जो मेहनत किया है, हम लोगों ने जो अपने स्वजातीय संगठन को मजबूत करने के लिए एक सपना देखा है, वो आज साकार होता हुआ दिख रहा है। हम लोग अभी बहुत बहुत कम मेहनत कर पाए हैं और हमें ऐसा विश्वास लगता है जिस तरह का प्रेम, जिस तरह का सौहार्द हम लोग के प्रति, हमारे विश्वास पर लोग हमारे कहने पर, हमारे विश्वास पर हम एक दूसरे को जोड़ने के लिए जब बात करते हैं तो लगता है ऐसा कि हम ज़रूर बहुत सक्सेस होंगे। और हमारा समाज जिस उद्देश्य से हम चले हैं कि हमारा समाज अभी शिक्षा में बहुत पिछड़ा हुआ है, हम लोगों के बीच आपसी मतभेद बहुत है, छोटे छोटे झगड़े में हम लोग फंस करके और अपना धन बर्बाद करते हैं। बच्चों को पढ़ाने में उतनी अगर सामर्थ्य शक्ति लगाई जाए तो हम लोग बहुत प्रगति करेंगे।
आज बिहार के bhagalpur की धरती पर ये सम्मेलन है। मैं सब बिहार वासियों को नव वर्ष की बधाई देता हूं। और जो यादव समाज यहाँ पर लालू जी ने एक ताकत देकर पूरे देश के अंदर इनको मान सम्मान दिया है, आज उसका ये परिणाम है। तो आज यादवों में जो एक सत्ता की ताकत इनको मिली है, जो सभी पार्टियां आज मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया, तो वो जो बिहार के अंदर आपकी जनगणना हुई है, जातीय जनगणना, ये सब उसका परिणाम है।
bhagalpur Sultanganj थाना क्षेत्र अंतर्गत कोलगामा गांव में एक महिला को पति के द्वारा गला में फंदा लगाकर हत्या करने का मामला प्रकाश में आया है। मामले में विवाहिता कोमल कुमारी के पिता ने बताया कि कोमल की शादी 2 वर्ष पूर्व मुंगेर जिला के महेशपुर गांव निवासी तैतर दास के बड़े पुत्र जितेंद्र कुमार से हुई थी। शादी के 1 वर्ष बाद जितेंद्र कुमार एवं उसके परिवार द्वारा 1 लाख रुपए दहेज की मांग की जाने लगी।
दहेज नहीं देने पर कोमल को जान से मारने की धमकी दी जाती थी और उसके साथ मारपीट भी की जाने लगी। अंत में कोमल को गले में फंदा लगाकर जितेंद्र एवं उसके घर वालों द्वारा जान से मार दिया गया। घटना की सूचना पुलिस को देने पर तारापुर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मुंगेर भेज दिया। इधर घटना के बाद जितेंद्र एवं उसके घर वाले घर छोड़कर फरार हो गए हैं और पुलिस अब तक इन दहेज लोभियों की गिरफ्तारी नहीं कर पाई है। वहीं घटना की जानकारी जदयू अनुसूचित जाति के जिलाध्यक्ष महेश दास को मिलने पर पीड़ित परिवार से उन्होंने मुलाकात की, साथ ही उच्च अधिकारी से बात कर पीड़ित परिवार को न्याय दिलाने का भरोसा दिलाया।
कोलगामा।
क्या हुआ आपके यहाँ?
मृत्यु हो गया है, फांसी लगा ननद का।
किसका? क्या नाम है ननद का?
कोमल कुमारी।
कहाँ शादी हुआ था?
महेशपुर में,
महेशपुर कहाँ है?
तारापुर महेशपुर।
तारापुर, मुंगेर जिला में।
हाँ,
किसके यहाँ हुआ था शादी?
तेतर दासिया उसका ससुर है, और उसका बड़ा जो बेटा है ना तेतर का, जितेंद्र, उसी से शादी हुआ था।
तेता दास। हाँ, उसका बेटा। हाँ, कब हुआ था?
मतलब 16 तारीख को जून मई कौन था समय 21 में, 2021 में शादी हुआ था।
2021 में शादी हुआ था।
हाँ हाँ, सब चीज सब सजा वजा के बारात मंगवाए थे यहाँ, और सब चीज मंगवा के सब चीज किए।
न क्या हिंदू रीति रिवाज से सजा बजा के? जी जी।
जब शादी के समय सब चीज सही हो गया, फिर बाद में 1 साल के बाद वो 1 लाख दहेज मांगने के लिए वो मतलब मांगने लगा।
हम्म हम्म हम्म।
नहीं, वही जितेंद्र, उसका सभी परिवार।
कौन कौन मांग रहा था?
हाँ,
और हाँ, क्या कर रहा था?
सब ने झोपटी धर
वो कि 1 लाख मतलब कि लेके आओ तब तो सही से रहने देंगे, नहीं तो ऐसे तुमको मारते रहेंगे।
हम्म। और
और मतलब उसका साथ जो है ना, वो बार बार गाली घिन्नो और झोकरिया के मारता था उसको।
हम्म मारपीट करते रहता था।
हाँ, लेकिन उसको हम पूछते थे ननद को, लेकिन वो सही बात नहीं बताती थी।
एको बात न बहुत।
तो क्या हुआ उसके बाद?
उसके बाद फिर फसरी उसको मतलब कि वो फोन की, मतलब कि 19 तारीख को फोन किया था वो, जिस दिन मतलब उसका वो हुआ था देहांत।
कब? कौन 19? 19 DECEMBER को।
हाँ, उसी दिन उसको मतलब फोन किया कि हमको खाली बोला हेलो भाभी, हम बोले हाँ। तो इतने को बोल के वो फोन मतलब उसका फोन छीन लिया, उसको फेंक दिया फोन। और फिर बाद में जब हम फोन किए ना उसको, तो उसका नाना छोटी वाली जो फूलो वो फोन उठाया, बोला हेलो, जो मेरा भाभी को ना पेट में दर्द हुआ था, जो उसको लेके गया हॉस्पिटल। तो हम बोले कि अभी तुरंत बात करबे कि तुरंत उसको हॉस्पिटल लेके गया। और फिर बोलता है कि जाते जाते रास्ते में उसको डेथ हो गया।
एनआईटी सूरत से बीटेक और फिर मल्टीनेशनल कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ये लगभग हर युवाओं का सपना होता है। लेकिन सुल्तानगंज के पिलदौरी निवासी मयंक कुमार ने लाखों के पैकेज की नौकरी छोड़ दी क्योंकि मन में जुनून प्रशासनिक अधिकारी बनकर अपने गृह राज्य में सेवा देने की थी। मयंक का चयन सामान्य प्रशासन विभाग में सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के पद पर हुआ है। शनिवार को बिहार एसएससी ने परीक्षा फल जारी किया, जिसके बाद मयंक के घर में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। पूर्व में भी मयंक का चयन कई पदों पर हो चुका है, लेकिन सामान्य प्रशासन विभाग में कार्य करने की चाहत में मयंक ने सारी नौकरियां छोड़ दी। वहीं मयंक ने बताया कि उन्होंने परीक्षा की तैयारी के लिए कोई भी इंस्टीट्यूट का सहारा नहीं लिया, बल्कि अपने घर पर ही नियमित अभ्यास किया। साथ ही मयंक ने अपनी सफलता में उनके माता पिता का काफी बड़ा योगदान होने की बात कही। इधर मयंक की सफलता पर उनकी माता विद्या देवी एवं उनके पिता मणिकांत गुप्ता काफी प्रसन्न हैं।
मैं मयंक कुमार हूँ और फिलहाल में मेरा चयन जिसका रिजल्ट की 23 DECEMBER 2023 को दिया गया बिहार एसएससी CGL 3 का, उसमें मेरा चयन सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के पद पर हुआ है। मैंने अपनी ग्रेजुएशन NIT सूरत से की है और मैं कंप्यूटर साइंस में इंजीनियरिंग करने के बाद मैंने 6 से 7 महीने सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में काम किया, जो कि इजराइल बेस्ड कंपनी थी, बट मुझे वहाँ रुचि नहीं आई। उसके बाद मैंने ठाना कि मुझे प्रशासनिक सेवा में काम करना है, तो मैंने तैयारी शुरू की और फिर जब मैंने तैयारी की तो कुछ असफलताओं के बाद फिर लगातार मेहनत करते रहने से मुझे सफलताएं मिली। सर्वप्रथम मेरा चयन सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में बैंक पीओ के तौर पे हुआ। उसके बाद मेरा चयन टेक्निकल ऑफिसर में गृह मंत्रालय के पद पे हुआ। फिर मुझे ऑडिटर के पद पे CAG विभाग में मेरी नियुक्ति हुई। फिर मेरा GST inspector में मुझे CGL SSC CGL के थ्रू मुझे एक्साइज इंस्पेक्टर पद मुझे मिला। और अभी फ़िलहाल में जो मैं अपने गृह राज्य में बिहार में सेवा देने की जो मेरी चाहत थी, वो मेरी सहायक प्रशाखा पदाधिकारी जो कि पटना में है और पटना सचिवालय की एक जॉब है, वहाँ पर मुझे सेवा देने का मौका मिलेगा।
श्री श्याम भक्त मंडल भागलपुर की ओर से भागलपुर के मंदरोजा स्थित खाटू श्याम मंदिर भवन का 49वां वार्षिक महोत्सव रविवार को हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। खाटू श्याम मंदिर के वार्षिक महोत्सव के दौरान भागलपुर समेत आसपास के जगहों से पहुंचे श्याम भक्तों ने खाटू श्याम की पूजा एवं आरती कर कार्यक्रम का आनंद लिया। इसको लेकर महासचिव कपिल जैन ने बताया कि श्याम भक्त मंडल की स्थापना के 49 वर्ष पूरे हो गए हैं, जिसको लेकर इस कार्यक्रम में अनेक श्याम भक्त मंडलों को आमंत्रित किया गया है। उन्होंने बताया कि समारोह में भागलपुर के अलावा देवघर, नवगछिया, गोड्डा, कहलगांव, साहिबगंज, आसनसोल एवं कोलकाता के श्याम प्रेमियों ने बाबा के दरबार में अपनी अर्जी लगाई है। वहीं इस दौरान कोलकाता से आए सूरज शर्मा एवं अनुराग शर्मा ने कार्यक्रम की प्रस्तुति दी, जबकि कोलकाता से आए नृत्य नाटिका टीम के कलाकारों ने भगवान श्री कृष्ण, देवी रुक्मणी, राधा रानी, खाटू श्याम और महादेव की झांकी प्रस्तुत की। नीलेश कोटीवाल ने बताया कि समारोह के दौरान बाबा के दरबार में करीब 100 श्याम भक्त महिलाओं ने 56 भोग लगाया।
इधर खाटू श्याम के दरबार में बारी बारी से आने वाले पुरुष, महिला, युवक, युवतियों और बच्चों ने भी दर्शन कर अपनी अर्जी लगाई। साथ ही अखंड ज्योत के हवन में श्याम भक्तों ने अपनी ओर से आहुति भी दी। वहीं कार्यक्रम में नृत्य नाटिका, भजन और कीर्तन की धुन पर सभी श्याम प्रेमी भक्ति में डूबे दिखाई दिए। मौके पर प्रभात केजरीवाल, रोहित झुंझुनवाला, संतोष अग्रवाल, अभिषेक डालमिया समेत काफी संख्या में पुरुष और महिला श्याम भक्त मौजूद रहे।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब भागलपुर में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, भागलपुर। मोबाइल 7050193341। हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line Bazar, Purnia और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में एबी मेडिकल के समीप।
सर दर्द, चक्कर आना, गर्दन दर्द, कमर दर्द, लो बैक पेन, स्पॉन्डिलाइटिस, लकवा, पैरालिसिस, गठिया, साइटिका, पोलियो, घुटनों का दर्द, आर्थराइटिस, नसों का सूखना, frozen shoulder, ligament, cartilage, sports injury, spinal cord injury, हाथ पैर सुन्न लगना जैसी अन्य बीमारियों का इलाज करवाए। Doctor Praveen Kumar Jha, physiotherapist, advance neuro diagnostic and physiotherapy centre, Gramin bank के नीचे, हटिया रोड, तिलका मांझी, भागलपुर, बिहार। कॉल करें 9431446600।
भागलपुर में यदि आपको दांत से संबंधित किसी भी तरह की शिकायत है तो शहर के तिलका मांझी चौक स्थित Dento care multi speciality clinic में आपके तमाम समस्याओं का समाधान मिल सकता है। दरअसल oral dental care multi speciality के संचालक डॉक्टर प्रशांत कुमार ने बताया कि इन दिनों दांतों की समस्या सभी वर्गों में देखने को मिल रही है। अमूमन युवा पीढ़ी पान, गुटखा, सिगरेट, तंबाकू का सेवन करने के कारण इन समस्याओं से ज़्यादा परेशान हैं, जबकि उनके डेंटल केयर में दांतों से जुड़ी तमाम समस्याओं का बेहतर इलाज संभव है। उन्होंने कहा कि आज डेंटल साइंस काफ़ी ज़्यादा तरक्की कर चुकी है और भागलपुर में भी आधुनिक उपकरणों के माध्यम से बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज किया जा सकता है। डॉक्टर प्रशांत ने कहा कि दांतों की समस्या को लोग शुरुआती समय पर हल्के में लेते हैं, लिहाजा यह अनदेखी बड़ी बीमारी का कारण होता है। साथ ही उन्होंने बताया कि वो गरीब मरीज के लिए बराबर निःशुल्क शिविर लगवाते हैं। इसके अलावा बेहद ही किफ़ायती कीमतों पर मरीज अपना इलाज डेंटो केयर में करवा सकते हैं।
अच्छा, मेरा नाम doctor Prashant Kumar, I am oral and dental surgeon and implantologist. ये हमारा क्लिनिक डेंटो केयर के नाम से है, तिलका मांझी में नियर जय माता दी स्वीट्स के पास है, जेल रोड में तिलका मांझी में पड़ता है ये। हमारा जो यहाँ पे ट्रीटमेंट होता है बेसिकली यहाँ पे implant, root canal treatment, extractions और भी जितने सारे वर्क होते हैं डेंटिस्ट्री से रिलेटेड वो सारा काम होता है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे अगर हम कॉस्ट की बात करें तो it's very best price is here. किसी भी क्लास के लोग आकर के यहाँ पे ट्रीटमेंट करा सकते हैं। बिल्कुल आज से 10-15 साल पहले अगर हम जाते डेंटिस्ट्री में, वहाँ पे लेजर्स ट्रीटमेंट नहीं थे, RCT वहाँ पे मैनुअली हाथ से होती थी, बट आज के डेट में जो होती है वो हर चीज़ इक्विपमेंट से होता है। That is world class equipment जो हमारे क्लिनिक में है। तो मैं इनसे कहूँगा कि आज का जो ट्रीटमेंट हुआ है that is very easy accessible for all doctors. हम आसानी से काम कर पाते हैं, जिससे पेशेंट को भी फास्टेस्ट ट्रीटमेंट मिलता है, इजी वे में मिलता है, पेनलेस ट्रीटमेंट होता है।
bhagalpur के देवी बाबू धर्मशाला में महर्षि महेश संत सेवी परमहंस जी महाराज की 104वीं जयंती को लेकर 2 दिवसीय समारोह का आयोजन किया गया। जयंती समारोह के अंतिम दिन स्वामी विवेकानंद बाबा, स्वामी विद्यानंद बाबा, सत्यप्रकाश बाबा और नवीन बाबा समेत कई गुरु सेवियों ने प्रवचन करते हुए सत्संग और गुरुदेव द्वारा किए गए मार्गदर्शन के बारे में जानकारी दी। साथ ही अध्यात्म के साथ व्यवहारिक जीवन में किए जाने वाले सकारात्मक प्रयास के बारे में भी वहां मौजूद लोगों को बताया गया। इसके अलावा संत सेवी परमहंस की जयंती एवं व्यक्तित्व के साथ उनके द्वारा बताए गए कई बातों की जानकारी देते हुए कहा गया कि संत सेवी जी का व्यक्तित्व सूर्य की भांति था। जयंती समारोह में महर्षि मही आश्रम कुप्पाघाट के गुरु सेवियों के अलावा बनारस से पहुंचे स्वामी मंगलानंद बाबा और संतमत से जुड़े लोगों ने गुरु को श्रद्धा सुमन अर्पित किया, जबकि महर्षि संत सेवी परमहंस के जीवन उपदेशों को भी सार रूप में प्रस्तुत किया गया। कार्यक्रम में काफी संख्या में महर्षि मेही परमहंस जी महाराज और संत सेवी परमहंस महाराज को मानने वाले एवं सत्संग प्रेमी मौजूद रहे। bhagalpur Sultanganj के मुरारका कॉलेज रोड दुधेला में भ्रष्टाचार मुक्त भारत मिशन के तहत महिलाओं को स्वरोजगार से जोड़ने के लिए कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का नेतृत्व भ्रष्टाचार मुक्त भारत मिशन के निर्देशक मनीष कुमार ने किया। कार्यक्रम में जदयू अनुसूचित जाति के जिलाध्यक्ष महेश दास, सपना सिंह एवं अन्य गणमान्य अतिथि शामिल हुए। इस दौरान सभी महिलाओं को स्वरोजगार के बारे में विस्तार से बताते हुए केयर के प्रोडक्ट की जानकारियां दी गई। साथ ही इससे होने वाले मुनाफा के बारे में भी सबको बताया गया, जिससे सभी महिला अपना रोजगार करते हुए आत्मनिर्भर बन सके। इस दौरान भ्रष्टाचार मुक्त भारत मिशन की सदस्य दीपावली, नेहा, मधु, शोभा एवं अन्य महिलाएं मौजूद थी।